दोस्तो बालों, चहरे और स्किन को हेल्दी और ब्लोइंग बनाने में विटामिनी सबसे बैस्ट है आप इसे कई तरीकों से चहरे और बालों के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं यहां आपको इसके इस्तिमाल करने के 5 तरीके बता रहे हैं आपको बता दे कि एंटियोकसीडेंट से भरे इस औरल की कैपसूल आपको किसी भी नजदी की मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन भी कहो जाता है आज आपको बताएंगे कि कैसे इसका सही इस्तिमाल करके आप अपने सकिन, बालों की खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं ये विटामिन आपके स्किन की चमक को बढ़ाती है एंटियोक्सीडेंस से मिलेगा फायदा विटामिन ई में पाय जाने वाले एंटियोक्सीडेंस की गुण आपके चेहरे से लेकर बालों तक के लिए काफी फायदेमंद होता है लेकिन सबसे ज़्यादा जरूरी ये है कि आप इसका इस्तिमाल सही तरीके से करते हैं या नहीं क्योंकि यदि इसका प्रयोग सही तरीके से किया जाए तब इसका असर आपको हफ़ते भर के अंदर दिखाए देने शुरू हो जाएंगे चहरे के लिए विटामेन E काप्सूल का इस्तिमाल आप अपने चहरे पर आसानी से कर सकते हैं विटामेन E तबचा को ड्राइ होने से बचाता है और उसे चमकदार बनाता है रोजाना रात में सोने से पहले बादाम या नारियल की तेल में मिक्स करके लगाएं चाहे तो इसका प्रयोग अपने मौश्च रज़, लोशन या स्क्रब में मिला कर सीधे चहरे और गर्दन पर कर सकते हैं आखों के लिए आखों के नीचे पर रहे काले घेरे या फिर थकी हुई आखों के लिए इसका इस्तिमाल अच्छा माना जाता है ऐसे में आप विटामिन E औरल को सीधे अपने आखों के नीचे लगा कर रात भर के लिए छोड़ दे इसका असर आपको कुछी दिनों में दिखाई देने लगेगा बालों के लिए विटामिन E का इस्तिमाल आप न सिर्फ स्किन के ऊपर कर सकते हैं बलकि इसका इस्तिमाल बालों को घहना बनाने के लिए भी किया जाता है विटामिन E का इस्तिमाल अपने रोजाना लगाने वाले तेल में डाल कर सकते हैं आप इसका प्रयोग बाल धूने से एक दिन पहले करें इसके लिए आप नारियल तेल में विटामिन E की तेल को अच्छी से मिक्स करके अपने बालों में लगाए और सुबह फिर शैंपू कर लिए हुन्थों के लिए विटामिन E का इस्तेमाल आप अपने हुन्थों के ऊपर भी कर सकते हैं इससे हुन्थ मुलायम और चमकदार बनते हैं विटामिन E के कैपसूल से उसका लिक्विड निकाल कर बादाम के तेल या ग्लिसरीन के साथ मिला कर हुंटों पर सोने से पहले लगाएं। इससे हुंट कुछी दिनों में सौफ्ट और चमकदार दिखाएं देने लगेंगे। स्ट्राच मांक से चुककारा, महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान सबसे अधिक स्ट्राच मांक की समस्या देखने को मिलती है। ऐसे में इस समस्या से चुककारा पाने के लिए विटामिन E कैपसूल में आप बादाम या नारियल तेल मिलाकर लगाएं। इससे दाध हलके पढ़ने लगेंगे, स्क्राब, विटामिन E का इस्तेमाल फेस पैक में मिलाकर भी कर सकते हैं, क्योंकि कभी कभी जब आप फेस पैक लगाती हैं, तब आपकी स्किन खीचने लगती हैं, ऐसे में, आप पाने फेस पैक में उसे डालकर लगाएं, उससे आपकी तवचा काफी खिली-खिली और मुलायम देखेगी,